देखो सबी बच्चे पास होना चाहते हो ना मेरे मम 30-45 नमबर तो लाना चाहते हो तो मेरा काम मेरा बस बताना इत्ता है कि तीन प्रक्टिकल बनाओ और 45 नमबर लेके जाओ इसमें से सबसे पहला प्रक्टिकल आपका हायर पर्चेस का जो यूनिट 4 पे है इस पर मैंने आपको दो वीडियो औरड़ी ऐसा बता दिया है जो अगर एक्जाम में आते हैं तो आपको पंदर नमबर देखे जाएंगी उनमें से एक कोशन तो पिछले ही साल 2023-2022 के एक्जा ताकि जो बच्चा सुरू से नहीं पढ़ा है वो अभी देख करके सीख सके प्रैक्टिस कर सके और इजाम में ये सेम कोशन आएगा तो बना सके ठीक है तो आप सभी को भी मेंबर से जॉइन कर लेना है और इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखने और सीखना है ठीक है चल इस कंपणी ने 60,000 रुपए नगत दिये शेश रासी का भुगतान 80,000 रुपए और 5 परशन ब्याज की वार्शिक किस्तों में किया डीकोल रिमिरेट के पुस्तक में वहान खाता विग्रेता खाता खाता खोल लिए मतलब दो ही खाता खोलना है और मुल लागत पर 10 परशे हरास काटती है देखो ब्याज की गढ़ना करनी है तो जितना नगत मुल है और जितना ततकाल दिया दोनों को घटा के ब्याज निकालना होता है 5 परशन का इस प्रशन का हेडिंग क्या है कि किस्त में ब्याज सामिल नहीं है ठीक है तो किस्त में ब्याज सामिल नहीं है तो जो किस्त पठाई जारी है वह मूल किस्त है उतना की at first आपको глаз लेखें यहां पर बताया है कि पहला कॉलम इसका रहेगा पिर आपको कैस्ट प्राइब करेगा फिर क्येल्कुलेशन कर हेगा फिर इंड्रेस hearing मांट करेगा फिर यहां पर आपका जो किस्त होती हुचकी और इसमें किस्त के साथ ब्याद जोड़के जो आते हैं वहां रासी तो यहां पर आपने यह लिखा 2016 परचेसिंगे टेक अपरेल 460,000 में नगत आपने डाउन कर दिया साथ हजार का तो आपका चाल लाग खाया जिस पर 5% ब्याद निकालेंगे तो आपको 20,000 निकला आप हर साल अस्ती हजार देंगे लेकिन उसमें आप 20,000 को जोड़ देंगे ब्याद को तो आप किस तरह का एक लाग रुप है ठीक यह साथ नई भी लिखेंगे तो चलेंगा आगे आप अस्ती हजार को इसमें घटाईए देखो जिसमें ब्याद सामिल नहीं है वह मूल धन रासी को आ तो आप किस्त में से ब्याद को घटाते हैं फिर जो आए उसको इसमें घटाते हैं लेकिन इन प्रष्णों में जो किस्त बताया जा रहा है वहीं मूल धन इसमें ब्याद सामिल नहीं है इसलिए उसी अमांवन को हर साल देखो 80、80,000 रुपए हर साल घटाया है जो घटाने स और आगे आगे आपका यह प्रस्द रहेगा अच्छा देखो कई बच्चों को अगर यह समझ नहीं आएगा इसका मतलब आपने पार्ट बन नहीं देखा तो आपको पार्ट बन पार्ट टू देखना है फिर इस वीडियो को आप देखेंगे तो विग्रेता का नाम लिए सकते हैं आपर उसका वह रासी जो आप दे रहे हैं मुलधन की रूप में तो वहां आप किस्त की रासी कित्ता दे रहे हैं 80,000 जो के कुल मिला के 1,40,000 हुआ इसमें सब फ्रास को काटिये तो 46,000 का 10% कित्ता होगा 46,000 होगा 46,000 का 10% 46,000 होगा तो बस इनके टोटल्स इसको घटाए जो बचा वो बेलेंस है जोड़ दीजे और इस बेलेंस को अगले साल लाया लिखिए दूसरा किस्त वही 80,000 रिखिए दोनों को जोड़िए 46,000 घटा ये क्यों सर 26,000 क्यों घटा रहे हैं क्योंकि जो हरास की दर है वो मूल लागत है मूल लागत मतलब इस थाए किस पदती उसमें एक बर जो हरास निकला उसी को दोहराना होता है यह सबसे सरल कोशन है और यह कई उनिवर्शेटी के द्वारा पूछा जा चुका है जिनके में लास्ट में पूछ लिए हो गए उनके में नहीं आएगा लेकिन जिनके में नहीं पूछा है उन सभी बच्चों के लिए IMP कोशन है मैंने पहले ही बोला है मैं जितने वीडियो बनाता हूं वो सारे च्छाट करके आपके लिए बिल्कुल फाइंड करके IMPORTANT है जो हैर पर्चेस के कोशन बना करके एक्जाम में 15 नमबर लाना जाते हैं यूनिट फॉर से ठीक है इससे पहले जो यूनिट थी है उस पर थियोरी आती है उसकी वीडियो बन चुकी है कि क्यों कुण सी थियोरी आए कि उसको देख लीजे हाली में जो भी जिन बच्चों पर हुआ है उनके में वही थी यह था जो मैंने बताया है सबने अपने कोशन बेपर भी भी जाए जिनको मैं अपलोड भी करते जा रहों का मिलोटे कर लाइज में आप देख सकते हैं ठीक है चलो आगे देखो इस तरह से बनता है इसका रूल क्या है पहला डाउंट्रेमें दिख रहा है उसी को लिखना है और इनका टोटल से उसको घटाना है और जोड़ देना है क्लोज करके जब आप 94 को फिर अगले साल लाएंगे तो फिर वही किस्त लिखना है जो आप अब हर साल देने वाले हैं इन दोनों से वही 46,000 घटाएंगे बार बार जो बचर उसको अकण मतलब विग्रेता का घाता विग्रेता को देखो आप 80,000 दे रहे हो और साथ में 20,000 का ब्याज दे रहे हो पहले साल पे उन दोनों को यहां समाकलर में लिखो कि वेकल से 80,000 और ब्याज का कितना है 20,000 जोड़क एक लाग रुप है तो रोकड़ खाता से एक लाग अगली साला पस्ती दे रहे हो लेकिन ब्याज का 16,000 दे रहे हो यह सब कहां है तो यह सब आपका यहां ब्याज की गढ़ना में है यह आप देख सकते हो 20,000, 16,000 करके पूरा ठीक है तो इनी सभी रासी को आप क्या करेंगे यहां लाइन से लिखते जाएंगे पहला किस्त प आपके 15 नंबर के लिए अब सेम आप इसका क्रियात्मा कोशन देखेंगे अ कि इस पस्ट्रूप से लिखा रहेगा कि इंट्रेस इस नॉट इंक्लोडेड इंड़ इस्टॉल्मेंट किस लिएस का समय ना होना तो कोई वेक्ति 75,000,000 रुपै कि रोकर मूले की कोई समपत्त सब्सक्राइब देने वाला यह새 असकी बताया है कितने किस्ते और वाला उसका पहले पैसय के पशचत्तर 12,000,009 इसमें बीस बेसरा ब्ढ़ा के नए दो सक्सान को यह चुब्आधा है जबकि वह पुराना इस तरह से था हमने ये तीन कॉलम पहले बनाते थे अभी आपको पांच कॉलम बनाने जो आपने धारण में देखा तो यहां पर हमने लिखा आपका मुलधन यहां पर डाउन प्रेमेंट घटा कर जो आए उस पर हमने ब्याद निकाला और इसमें हर साल की किस्त 11,000 लाक है हमारे में 11,000 थी तो यहां ब्याद की इसमें जोड़ दिये तो इतना आगया हमने कुल अमोन बता दिया जो किस्त किरासी बनने वाली है अब हर साल कितना घटेगा जितना आप दे रहो 11,000 तो देखो 11,11,11,11 घट आया है और जो घट 11,11 नीचे उन पर हमने ब्याद निकाला और उनमें लिखा इधर उसका 10 परशन राज 7,500 लिखा दोनों घटाने से बेलेंस है जोड़ दिया सेश लाया कि अब इसका 10 परशन निकाला तो यह निकला 108 तो आप बोलेंगे सर पहले में तो 40,000 था तो यहां भी जो 75 होई होना चीए तो पहले और इसमें फरक है उसमें इस्थाई की बोला इसमें कहां दिख रहा है तो यह 10 परशन की दर से क्रमागा थराज बोला है इसलिए इसमें हर साल ना जो घटके आएगा उसका 10 परशन लगाओ जैसे अब यह आ रहा है इसका 10 परशन शाट पुछटतर रहेगा यह इस तरह से पांस सालगा बनेगा विक्रेता कात तो बहुत इज़ी है वह आप बना लेंगे मुझे उम्मेद है तो आप उसके प्रैक्टिस कीजिए मैं मिलता हूं एक्स वीडियो में ठैक्स पर वाचिंग